हेलो दोस्तों कैसे हो आप लो में हमपुशकर स्वागत है मेरे चैनल में आज मैं आपको एक आवाज के बारे में बताऊंगा जो सब किसी में नहीं आती है कुछ अभी देखा होगा छोटी गाड़ियो में चलते वक्त एक गुंग्रूओं जैसी चंचन की आवाज आती है वह अभी मैं आपको बाद में बताऊंगा आगे इस वीडियो में तो देखिए अभी इसमें कोई आवाज नहीं आ रही है मैं इसको हिला रहा हूं तो इसमें यह जो आगे आपको अब चलता हूं जिस साइलेंसर में से आवाज आ रही है यह इको स्पोर्ट का साइलेंसर है जो नीचे से ऐसा दिख रहा है आपको तो आई बटन में आप देख सकते हैं यहां कि आपको कार की बॉड़ी के नीचे के सारे पार्ट इस वीडियो में दिख जाए यह देखिए यह इसका पीछे का बंपर है और यह साइलेंसर जो अग्जोस्टर है यह यहां से निकल रहा है और इको स्पोर्ट का आपने देखा होगा एको स्पोर्ट का तो लगबग इसी इससे में वह वाला हिस्सा था जो आपको बड़ा यह वाला दिख रहा है लेकिन इस अल्टो में आपको थोड़ा सा पीछे है और यह देखिए काफी पुराना हो चुका है यह इसके साथ का ही है और 11-12 साल पुरानी अल्टो है तो इसमें से जो अभी आप मैं आपको आवा सुनाता हूं यह देखिए दोस्तों यह देखिए जैसे रेटल स्नेक आता है वैसी आवाज करता है जैसे रेटल स्नेक अपनी रेटल को हिलाता है सिकार के लिए तो यह गाड़ी दचकों में चलते वक्त ऐसी आवाज करती है तो यह आवाज इसलिए आती है क्योंकि यह जो इसका यह यहां पर बीच में कहीं एक फिल्टर आता जिसको जाली बोलते हैं, वो तूट जाती है, वक्त के प्रच्छ और जंग लगने के शाप से और धचकों में बहुत गरम होने के बाद में तो यह जाली तूट जाती है, इसलिए यह वाली आवाज आती है, यह देखे दोस्तों, और यह कोई वैसे परिशानी नहीं है, लेकि वेल्ड हो जाती है जाली या फिन नया साइलेंसर भी टलवा सकते हैं तो ज्यादा खर्चान्य करके अपन आराम से इसको कटवा करके बीच में और जाली लगवा देते हैं तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो चैनल सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें थैंक करें दो